जय मसीह।
इस वीडियो में मैं दे रहा हूं रिस्पॉन्स PK Movie के एक सीन के ऊपर में, जहां पर हम मसीहों के विश्वास के आधार बुनियाद पर एक सवाल खड़ा किया गया है। आप कह सकते हो मजाक के तौर पे प्रस्तुत किया गया है उस सीन में। तो मैं आपसे अनुरोध करता हूं इस रिस्पॉन्स के वीडियो को आखिर तक देखिए।
हमरा रिमोट हुआ
तुम्हारे पापों के लिए गॉड सूली पर लटक गया और तुम
सूली पर गार्ड लटक गया। कब? 2000 साल पहले। फॉर your sins. अरे लेकिन हम क्या किया? हम तो अभी अभी आया हूं यहाँ।
ये जो सीन अभी आपने देखा, ये एक बॉलीवुड का मूवी जो पीके के कर है उसका सीन है। ये मूवी बहुत ही हिट था। वैसे मेरा कोई प्लान नहीं था ये वीडियो बनाने का, लेकिन ये सीन के बेसिस पर किसी ने एक टिप्पणी किया तो उसको मैं रिस्पॉन्स इस वीडियो में देना चाहूंगा। वैसे ये मूवी जो है रिलीजियस एक्सप्लोइटेशन के ऊपर में बेस्ड है ये मूवी, यानी कि जो रिलीजियस करप्शन होते हैं उसके थीम के ऊपर में ये मूवी बनाया गया है। देखिए, मैं इनकार नहीं करता कि मसीहत में एक्सप्लोइटेशन नहीं होते, होते हैं। जिस प्रकार से हर धर्म में एक्सप्लोइटेशन है, करप्शन है, उसी प्रकार से मसीहत में भी है। लेकिन यहां पर इस सीन में जो आपको दिखाई देता है वो प्योरली डॉक्ट्रिन्स को मजाक उड़ाया गया है, यानी कि जो फंडामेंटल टीचिंग जो बाइबल का है, जो कोर बिलीफ हम मसीहों का है, जो वचन हमें सिखाता है, उस पर ये मूवी का जो सीन में मजाक, सरकज़म प्रस्तुत किया गया है। तो उसको मैं इस वीडियो में रेस्पॉन्ड करने जा रहा हूं। तो आपको इस सीन में क्या दिखाई देता है कि एक व्यक्ति आमिर खान से कह रहा है कि तुम्हारा पाप के लिए यीशु मसीह सूली पर चढ़ गया। आमिर खान शौक होकर पूछता है कब? अब ये दूसरा वाला व्यक्ति जवाब देता है 2000 साल पहले। तो यहां पर जो सरकज़म है कि जो व्यक्ति 2000 साल पहले मर गया उसका बलिदान आज हमारे पापों का क्षमा कैसे हो सकता है? यानी कि जो चीज 2000 साल पहले हो गया उसका हमसे क्या कनेक्शन? तो इस बात को आप इस प्रकार से समझिए। ये रिस्पॉन्स है, आप ध्यान से और क्रिटिकली और डीपली इस पर, इस रीजन को आप पकड़िए। एक 25 साल का लड़का डायग्नोस होता है एक बहुत ही खतरनाक बीमारी से, लेकिन इस बीमारी का इलाज जो है आज से, यानी कि जो लड़का आज जो डायग्नोस हुआ है, जो 25 साल का है, 50 साल पहले उस बीमारी का इलाज डॉक्टरों ने ढूंढ लिया था। आज ये 25 इयर्स का लड़का का जो बीमारी है उसका इलाज जो है 25 साल पहले ही ढूंढ लिया गया है।
तो क्या यहाँ में इस लड़के को इससे फायदा होगा कि नहीं होगा कि जो बीमारी आज इसको हो रहा है उसका इलाज तो 50 साल पहले ही ढूंढ लिया गया है, तो क्या इसको इस बीमारी से इसको इलाज छुटकारा नहीं होगा? जो 50 साल पहले जिसका इलाज जो है ढूंढ लिया गया है, यानी कि उसका इलाज मिला, लेकिन बीमार तो ये आज हो रहा है। तो यहां में लॉजिक आप समझिए। तो ये दूसरा उदाहरण कोई एक प्रसिद्ध एपोलॉजिस्ट क्रिश्चियन फिलोसोफर इस प्रकार से देते हैं इसका जवाब। मान लीजिए आपका परदादा आपके लिए 100 एकड़ जमीन छोड़ के चला जाता है। आप तो जब ये जमीन छोड़ के गए थे आपके परदादा, तब तो आप पैदा भी नहीं हुए थे। तो क्या आप ये कहोगे कि अरे जब मेरे परदादा ने मेरे लिए जो 100 एकड़ जमीन छोड़ के गया, मैं तब तो पैदा ही नहीं होता, तो मैं ये जमीन मुझे नहीं मिलेगा? नहीं, दैट्स योर्स, आपके लिए छोड़ के गया है। तो क्या आप ये कहोगे मैं पैदा ही नहीं होता तब ये जमीन छोड़ के गया, तो अब तो मेरा राइट्स वहां पर नहीं है, आप ऐसा कहोगे? नहीं। तो यहां में जो सेंस बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि मैं तो आज पाप कर रहा हूं, लेकिन मेरे पाप के लिए तो वो कब का मर गया, 2000 साल पहले मर गया, तो उसका मुझे कैसे लाभ होगा? हमारा जो सोच है ये बहुत ही लिमिटेड वे में हम लोग सोचते हैं। हम लोग प्रॉक्सिमिटी में रहने वाले, यानी कि टाइम स्पेस मैटर में लिमिटेड होकर रहने वाले हैं हम। ईश्वर इटर्नल है, इसीलिए वचन कहता है रोमन चैप्टर 6 वर्स 10 11 में कि यीशु मसीह एक बार सबों के लिए पाप के लिए मर गए, एक बार, वंस फॉर ऑल। एक बार में उन्होंने जो किया, उनका इफेक्ट, उनका जो पावर है वो इटर्निटी तक जाएगा, क्योंकि he is a transcendent God, जो लिमिटेड नहीं है। जो प्रभु यीशु मसीह खुदा होते हुए इंसान के रूप में आकर, क्योंकि जस्टिस डिमांड करता है डेथ को, और वचन कहता है सभी ने पाप किया, तो उस जस्टिस को, यानी कि परमेश्वर का जो नेचर है जस्ट, राइट, राइचियस, होलीनेस को सेटिस्फाई करने के लिए बलिदान होना पड़ेगा। इसीलिए हमने वचन में थ्रू आउट दिखाई देता है ओल्ड टेस्टामेंट में कि सिन के लिए सेक्रीफाइस, यानी कि डेथ एज ए पनिशमेंट। लेकिन क्रॉस जो है उनका दूसरा नेचर का मैनिफेस्टेशन था, यानी कि जो क्रॉस वो प्रभु का प्रेम का प्रकट होना, सॉल्यूशन। उनका जस्टिस डिमांड करता है कि मरे, लेकिन उनका प्रेम डिमांड करता है कि बच जाए। इसीलिए प्रभु यीशु मसीह स्वयं हम सबों के पापों को अपने ऊपर लेकर मौत जो पाप का सजा है उसको अपने ऊपर लेकर बलिदान हो गए। तो अब हमें क्या करना है? वचन कहता है विश्वास करना है। तो ये जो बेनिफिट है उसी को मिलेगा जो विश्वास करेगा और जो उनको ग्रहण करेगा, वो by faith and through his grace स्वर्ग को जाएंगे, उनका जस्टिफिकेशन होगा वचन के हिसाब से। He is same yesterday, today and forever. He is a God, eternal God. तो उसका जो काम किया वाला आप उसको समय में लिमिट कर कर नहीं रख सकते। यीशु मसीह का जो बलिदान है, it's a historical event. यीशु मसीह का जो मरना वो हिस्टोरिकल इवेंट है, और यीशु मसीह का मरों में से जी उठना it's a historical event. Eye witnesses का अकाउंट है, अदर एक्सटर्नल एविडेंसेस है, सोर्सेस है। यीशु मसीह पूरे दुनिया को बदलने वाले। इस दुनिया में कोई भी हमारे पापों के लिए नहीं मरा, केवल यीशु मसीह। इस दुनिया में कोई भी मौत से जिंदा वापस नहीं आया, केवल यीशु मसीह। और यीशु मसीह ही एकमात्र स्वर्ग का रास्ता है, वचन कहता है। So we believe that. धन्यवाद इस वीडियो को आखिर तक देखने के लिए। God bless you.